हेलो फ्रेंड्स, मेरी स्टिचिंग चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में सीखेंगे हम umbrella kurti बनाना। इसका प्लाजो का वीडियो हमारे चैनल पे अपलोड है, आपने नहीं देखा है तो आप देख लीजिए। तो मैंने तीन मीटर लाइनिंग ली है और तीन मीटर ही मैंने ये जॉर्जेट का फैब्रिक लिया है। तीन मीटर फैब्रिक में से मैंने बाजू के लिए और टॉप पार्ट के लिए कपड़ा अलग कर लिया है और जो बाकी का फैब्रिक मेरा बचा है उससे मैं नीचे का घेरा बना लूँगी। यानी मैंने टोटल एक मीटर कपड़ा अलग करके दो मीटर फैब्रिक को अलग कर दिया है। तो ये मैंने सेंटून की लाइनिंग ली है तीन मीटर ही। सबसे पहले लाइनिंग को फोर फोल्ड करके बिछा लीजिए आप, लेंथ और चौड़ाई रख लीजिए। जैसे हम इसे लंबाई में रखेंगे तैयार पंद्रह इंच का, तो हमने सोलह इंच लेना है रेडी, जो भी एक्स्ट्रा है उसे कट कर देंगे। इसमें हम बोट नेक बनाएंगे तो हम यहाँ से जो शोल्डर है वो सेवन इंच पे लेंगे, क्योंकि बोट नेक में हमेशा जो शोल्डर होता है वो थोड़ा एक्स्ट्रा लेना पड़ता है। अगर डीप गला बना रहे हो तो आप शोल्डर कम रखें। तो यहाँ से आपका जो भी ब्रेस्ट साइज़ है, जैसे चालीस है तो चालीस को फोर से डिवाइड करते हैं तो दस इंच आता है, उसमें टू इंच एक्स्ट्रा, तो मैंने बारह इंच लिया है। और सेम कमर का भी, कमर छत्तीस है तो उसका नौ आता है तो मैंने ग्यारह इंच लिया है। और यहाँ से हाफ इंच का शोल्डर हम यहाँ से इस तरीके से डाउन करेंगे फ्रंट पार्ट में। हाफ इंच का हम यहाँ से पूरा पूरा ड्राफ्टिंग करने के बाद हम पहले बैक पार्ट की कटिंग कर लेंगे और फिर शोल्डर से कटिंग करने के बाद जो नीचे से एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको भी कट करके हम अलग कर देंगे। और जो हमारा जॉर्जेट मेन फैब्रिक है उसको रख के और टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। तो ये देखिए मेरा जॉर्जेट फैब्रिक है, इसको इस तरीके से रख लेंगे हम इसके ऊपर, ठीक है। और रखने के बाद बिल्कुल एज it is ऐसे ही कटिंग करनी है जैसे कि मैंने अस्तर की की है, कुछ नहीं करना है आपको, बस ध्यान रखना है कपड़ा फोर फोल्ड में होना चाहिए ताकि आगे और पीछे के दोनों पर्दे हमारे एक साथ निकल के आ जाएं। और गला हम इनका पेपर पेस्टिंग पे ही बनाएंगे। तो यहाँ से शोल्डर को भी हम खोल लेंगे। अब जो बाकी का फैब्रिक बचा है उसको दो तह में करके और ऐसे तिकोना कर दीजिए ट्रायंगल में। इस तरीके से ट्रायंगल में करने के बाद अब यहाँ से आपका जो भी कमर साइज है उसको फोर से डिवाइड करके और उसमें भी आप दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेके आप ऐसे निशान लगा लीजिए। तो आपका जो भी आ रहा है उसको आप उसको बिल्कुल बराबर नाप के लेना है आपको। आप टॉप पार्ट से भी अपना ये ड्राफ्टिंग कर सकती हैं। अब यहाँ से जो भी kurti का नाप है, जो भी kurti का नाप है उस हिसाब से आप इसमें नाप डाल सकती हैं। तो यहाँ से मेरे पास जो ये नाप आ रहा है वो मतलब तीस इंच आ रहा है। ये देखिए पूरा मैं इस पर पीको कराऊंगी तो मैं तीस तीस इंच पे पूरे में ऐसे निशान लगाऊंगी और हमारा पंद्रह इंच का हो जाएगा टॉप पार्ट। तो ये टोटल पैंतालीस इंच की जो हमारी kurti है रेडी वो तैयार हो जाएगी। आपको अगर शॉर्ट में या लॉन्ग में बनानी है तो आप इसमें नीचे जॉइंट भी लगा सकती हैं। अब बस इसको हम कट कर देंगे पूरा घेरे को भी, और इसका जो कमर वाला हिस्सा है उसे ज़्यादा कट ना करें, उसे कम ही रखें। अब इसका अस्तर भी हमने ऐसे ही ट्रायंगल में बिछा लेना है और जो हमारा अभी फैब्रिक कटा हुआ है अस्तर को हम इससे लगभग दो से तीन इंच ऊंचा रखेंगे। तो जैसे हमने वो तीस पे किया था तो इसको हम जितना भी हमारा आ रहा है इसमें जॉइंट नहीं लगाएंगे हम।
तो इससे लगभग चार इंच ऊँचा आ रहा है ये हमारे मेन फैब्रिक से। तो चार इंच ऊँचा रख के हम इस तरीके से कट कर देंगे इसको भी। तो हमारा अस्तर भी और मेन फैब्रिक और जो एक्स्ट्रा कपड़ा यहाँ साइडों से निकला हुआ है उसको बिल्कुल अलग कर देंगे। साइडों से इसे हम खोल देंगे। इस तरीके से खोल दिया है हमने ये। तो ये देखिए, ये हमारे पास दो पार्ट आ गए हैं। ठीक है, अब हम इनको इस तरीके से रख लेंगे, ऐसे रख के, और पहले ही कमर वाले हिस्से सिल लेंगे हम। नीचे हमें कोई वो नहीं करना है, आप चाहें तो मोड़ सकती हैं, लेकिन हम इन पे इंटरलॉक कराएंगे। ठीक है, ये हो गया। अब हमने टॉप पार्ट को और अस्तर को रख के और पिनअप कर दिया है दोनों को एक साथ, ताकि जब हम इन्हें मोड़ें, मतलब जब इन, इन्हें हम सिल लें तो इसमें झोल वगैरह ना आए। अब चारों तरफ को कच्ची सिलाई लगा लेंगे। आप सुई से कच्चा कर लीजिए या फिर डायरेक्ट मशीन से। अब दोनों को मोड़ के इसका सेंटर पॉइंट निकालेंगे और प्लेट के लिए निशान, सबसे पहले गले का सेंटर पॉइंट निकालेंगे। तो यहाँ से एक लाइन बनाएंगे, ये गले की लाइन हो गई। अब हम इसमें प्लेट के लिए भी निशान लगा लेंगे। सेम बैक में करना है। चार इंच चौड़ाई लेके आठ इंच का गैप होना चाहिए बीच में, और प्लेट की लंबाई पाँच से छः इंच तक आप रख सकती हैं। और बस इस प्लेट को अब इस तरीके से हम डाल देंगे। ये देखिए, यहाँ से हम इसको इस तरीके से डाल देंगे। अब हम क्या करेंगे कि ये बोट नेक की चौड़ाई हमने ली थी चार इंच, लंबाई ली थी पाँच इंच, और सेंटर में पिन लगा के बस इसको सिल लीजिए। बोट नेक की कटिंग बहुत इजी है, मैंने बता रखी है। आप अपने हिसाब से इसमें जो भी गला अपनी पसंद से बनाना चाहती हैं वो आप इसमें बना लीजिए। और बिल्कुल भी बुकरम के या ऊपर चढ़ा के सिलाई नहीं लगानी है। ये पेपर पेस्टिंग है चिपकाने वाली, तो ये थोड़ी सॉफ्ट होती है। अगर हार्ड है आपकी बुकरम या पेपर पेस्टिंग तो आप उसको बिल्कुल अलग करके लगाएं। अब बस इसको पलट के हम रख लेंगे, क्योंकि अभी हमने उसको पलटा नहीं है, क्योंकि पहले हम ये टॉप पार्ट तैयार कर लें। हम इसको थोड़ा शोल्डर को डिफरेंट तरीके से जोड़ेंगे ताकि इसमें धागे वगैरह ना निकलें। अब दोनों कमर वाले हिस्से रख के हम पहले जोड़ देंगे। ये देखिए, टॉप पार्ट वाला हिस्सा और कमर वाला हिस्सा दोनों को रख के हम ऐसे जोड़ देंगे यहाँ से। तो ये मैंने जोड़ दिया है इस तरीके से। और जोड़ने के बाद अब हम क्या करेंगे कि इसको ऐसे मोड़ देंगे। देखिए, अब मैं क्या करूँगी कि अभी हमें ऐसे रख लेना है और इसको ऐसे मोड़ देना है। पीछे वाले पर्दे को भी मैंने सेम ऐसे ही रेडी कर लिया है। तो ये शोल्डर हमारा इस तरीके से आ जाता है। अब हम क्या करेंगे, इसमें बाजू लगा लेंगे। तो बाजू हमने नॉर्मली कट कर ली है, बारह इंच लंबी, नौ इंच चौड़ाई लेके जो भी फैब्रिक बचा था उसी से हमने बाजू कट कर ली है। सिंपल बाजू, इसमें अस्तर का यूज़ हमने नहीं किया है, हम इसे बिना अस्तर की रखेंगे। और आप चाहें तो इसमें कोई भी डिज़ाइन बना सकती हैं, जैसे मैं इसमें बीड्स लगाऊंगी। तो आप अपने हिसाब से इसमें जो भी आपको पसंद हो वो डिज़ाइन आप बना लीजिए इसमें। तो यहाँ तक मैं इसको पूरा ही ले आऊँगी कट सिल के। ये देखिए, यहाँ से मैंने इसको पूरा सिल दिया है बाजू को, नीचे से मैंने हाफ हाफ इंच मोड़ दिया है। अब बस मैं इसकी फिटिंग कर दूंगी। हमारा जो भी फिटिंग साइज़ है उसके अकॉर्डिंग हम इसकी फिटिंग करते हुए लाएंगे नीचे तक, मतलब बॉटम तक इसकी फिटिंग होगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसको नीचे से नीचे बॉटम तक ले आएंगे बिल्कुल। और मैंने जैसे आपको बताया, अगर आप इंटरलॉक नहीं कराना चाहते हैं तो आप नीचे से मोड़ लीजिए। मैंने बहुत सारे वीडियोस में, मैंने प्लाजो में भी मोड़ना सिखाया। फ्रेंड्स इसका फुल वीडियो, मतलब प्लाजो का वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड है, आपने इसका नहीं देखा है तो प्लीज़ मैं आपसे फिर कह रही हूँ, आप देख लीजिए। तो यहाँ से देखिए, मैंने अस्तर को तो नॉर्मली हम मोड़ लेंगे, मतलब अस्तर को मैंने सिंपल ही मोड़ा है और जॉर्जेट फैब्रिक है जो हमारा, उसको हमें ऐसे ही रखना है। ये देखिए, ठीक है, ये मैंने कर लिया है। अब हम दूसरी साइड से फिटिंग कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने बाजू के ऊपर और गले के ऊपर बीड्स लगा लिए हैं। ये प्लाजो का वीडियो अपलोड है, kurti पे इंटरलॉक करा ली है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करके जाइएगा प्लीज़। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।